एक स्टडी के अनुसार हफ्ते में तीन बार संबंध जरूर बनना चाहिए, जिससे रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाती है। अगर आपकी संभोग के प्रति रुचि कम हो गई है तो आप एक्सरसाइज करें, आप में संभोग की इच्छा फिर से जाग जाएगी। इस दुनिया में सम्मान से जीने का सबसे महान तरीका है कि हम वह बने जो हम होने का दिखावा करते हैं। साइकोलॉजी के अनुसार केले को चिड़िया में ज्यादा अंदर तक डालने से औरतों की चिड़िया फैल जाती है। संभोग सही तरीके से किया जाए तो यह दुनिया की सबसे शक्तिशाली चीज है, लेकिन अगर गलत तरीके से किया जाए तो यह सिर्फ एक शब्द हो जाता है। जब एक पुरुष स्त्री के पीछे जाकर चिड़िया में केले को प्रवेश करवाता है तो इससे संभोग का आनंद बढ़ जाता है। जो लोग पहले गन्ने जैसे मीठे होते हैं, वही लोग मतलब के बाद करेले जैसे कड़वे हो हैं। एक स्टडी के अनुसार अपनी शादीशुदा जिंदगी को खुशहाल बनाने के लिए हफ्ते में तीन से चार बार संबंध जरूर बनना चाहिए। जो स्त्री अपने दोनों स्तनों को आपको छूने से कभी ना रोके तो इसका मतलब वह खुद से भी ज्यादा आप पर भरोसा करती है। साइकोलॉजी के अनुसार संबंध बनाने से पहले अगर मर्द और औरत चॉकलेट खा लेती है तो उन दोनों की उत्तेजना बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। सेक्स करने से व्यक्ति का सिर दर्द और तनाव भी खत्म हो जाता है। जो औरत पीछे से ज्यादा संभोग करवाती है, वह महिला की चिड़िया पीछे से संभोग करवाने में ज्यादा संतुष्टि महसूस करती है। आपको यह वीडियो कैसी लगी हमें comment करके जरूर बताना। धन्यवाद।